हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Baal study में। तो आज के क्लास में हम लोग prakash ka pravartan का अति लघु उत्तरीय प्रश्न करने वाले हैं और इसका लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय डाल चुके हैं वीडियो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आज हम लोग जो है अति लघु उत्तरीय प्रश्न करने वाले हैं। तो इसका जितने भी क्वेश्चन है इसमें सत्ताईस क्वेश्चन है, है ना। कितने क्वेश्चन है? सत्ताईस क्वेश्चन है। तो हम लोग पूरा का हम लोग आंसर यहाँ पे करने वाले हैं। तो आप लोग अगर video पे आ ही गए हैं तो video में बने रहिएगा, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको सभी का आंसर और याद भी हो जाएगा कि कैसे क्या हुआ है ना। तो आ ही गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, video को लाइक कर दीजिएगा। चलते हैं जल्दी से video को स्टार्ट करते हैं। तो अति लघु उत्तरीय का देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि समतल सतह पर, ठीक ना, एक मिनट रुक जाइएगा, यहाँ से हम थोड़ा सा ले लेते हैं, ये ब्रश कर लिए, चलिए ब्रश ब्रश ले लिए ना, हो गया। एक मिनट रुकिएगा, ब्रश कहाँ चला गया, हम्म अब आ गया। चलिए अब देखिए, समतल सतह पर पड़ने वाली एक ही प्रकाश किरण की कितनी प्रा, कितनी परावर्तित किरणें हो सकती है। जैसे समतल सतह पे, जैसे कलर हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं, ये देखिए समतल सतह, अब ये देखिए आया आपतित किरण, तो यहाँ पे अभिलंब इसका होगा, तो कितने बार परिवर्तित होगा, तो एक बार, यानी अगर एक किरण आ रहा है तो कितनी बार परिवर्तन होगा, एक बार परिवर्तन होगा, है ना, मतलब एक बार ही टकरा के लौटेगा, परिवर्तन मतलब टकरा के लौटना। तो यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा कि केवल एक, एक परावर्तित किरण होगी। कितनी परावर्तित किरण होगी, एक होगी। चलिए अब देखिए दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है कि समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाली किरण किस प्रकार परावर्तित होती है। समतल दर्पण पर लंबवत, ठीक ना, समतल दर्पण जैसे देखिए ये समतल है, है ना, और इस पर लंबवत, लंबवत कहने का मतलब सीधा, जब सीधा आती है, ठीक ना, देखिए पढ़ रहे हैं कि लंबवत पड़ने वाली, देखिए ये लंबवत यहाँ से पड़ी तो किस प्रकार परावर्तित होती है। तो बाबू आपको पता होगा कि समतल दर्पण में जब लंबवत अगर कोई किरण आता है तो इस तरह से देखिए आ रहा है तो इसी पथ पे लौट जाता है, इसी पथ पे क्या होता है, लौट जाता है, सीधे टकरा के चल जाता है। यानी कि नब्बे डिग्री के कोण पर अगर आता है, ये लंबवत कहने का मतलब नब्बे डिग्री, अगर नब्बे डिग्री के कोण पे आता है तो क्या होता है, वो सीधे टकरा के लौट जाता है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा, यहाँ पे उत्तर हो जाएगा कि समतल दर्पण पर लंबवत पड़ने वाली प्रकाश की किरण परावर्तन के बाद उसी पथ पर वापस लौट जाती है, उसी पथ पे, यानी जिस रास्ते से आई है उसी रास्ते पे क्या होगी, लौट जाएगी। ये हो जाएगा दूसरा का उत्तर। चलिए अब देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है, समतल दर्पण पर लंबवत आपतन के लिए परावर्तन कोण का मान कितना होता है। तो देखिए आपतन कोण के, आपतन के लिए परावर्तन कोण, तो देखिए लंबवत आ रहा है इस तरह, ये देखिए समतल दर्पण है, ये क्या है, समतल दर्पण। अब ये देखिए लंबवत आ रहा है तो इस पर कितना हो जाएगा, इस पे जित जितना से आया है, जैसे आया है वैसे तो चुपचाप से चल जाएगा। तो इसका जो कोण होगा ना, इसका कोण होगा बाबू नब्बे डिग्री का हो जाएगा। कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री का। इसको ये कॉपी में लिख लीजिए इसका आंसर। चलिए अब अगला देखिए चौथा, तो बहुत ईजी है कि प्रकाश के परावर्तन कितने नियम है, तो दो नियम होते हैं, है ना।
चलिए अब अगला देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या है कि समतल दर्पण से वस्तु दूरी और प्रतिबिंब दूरी में क्या संबंध है। समतल दर्पण में, ठीक है ना, तो वस्तु दूरी और प्रतिबिंब दूरी, जैसे देखिए ये समतल दर्पण है, है ना, सॉरी ये क्या है, जमीन है, और ये है समतल दर्पण, ये क्या है, समतल दर्पण, ये समतल दर्पण। अगर आप यहाँ पे खड़ा होते हैं तो आपका प्रतिबिंब यहाँ पे बनेगा, है ना, आपका प्रतिबिंब यहाँ पे बनेगा। तो कैसा प्रतिबिंब बनता है, जैसा आप दिख रहे हैं वैसा ही। अगर आप बड़े हैं तो आपका प्रतिबिंब भी कैसा बनेगा, बड़ा। अगर आप छोटे हैं तो आपका प्रतिबिंब भी कैसा बनेगा, छोटा। यानी कि आप जैसा है हूबहू प्रतिबिंब वैसा ही बनता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं इसका उत्तर में कि वस्तु दूरी बराबर प्रतिबिंब दूरी। हाँ, अच्छा दूरी हमसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, प्रतिबिंब दूरी में क्या संबंध है। अच्छा ये दूरी पूछ रहा है हमसे, लंबाई नहीं पूछ रहा, दूरी पूछ रहा है। तो जितना दूरी पे आप खड़ा रहिएगा ना, जितना दूरी पे आप खड़ा रहिएगा, देखिए जितना दूरी पे आप खड़ा रहिएगा उतना दूरी पे आपका जो है प्रतिबिंब भी बनेगा। ये बात को याद रखिएगा, ये बात याद रखिएगा, जितना दूरी पे आप खड़ा रहिएगा उतना दूरी पे प्रतिबिंब बनेगा। जैसे आप आईना देखते होंगे, आईना के नज़दीक जाइएगा तो आपका प्रतिबिंब भी जो है ना, जो आईना में जो प्रतिबिंब आपका बन रहा है, जो फोटो बन रहा है, वो भी नज़दीक बनेगा। अगर दूर में रहिएगा तो दूर बनेगा। यानी कि जितना दूर आप रहिएगा ना, वस्तु दूरी जितना रहेगा उसका प्रतिबिंब भी उतना ही दूरी बनता है, यानी दोनों बराबर हो जाएगा। जैसे कहने का मतलब कि अगर यहाँ से मान चलिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी आपका पाँच मीटर है, पाँच सेंटीमीटर है, तो प्रतिबिंब भी दूरी कितना हो जाएगा, पाँच सेंटीमीटर ही हो जाएगा। ठीक है, अब अगला देखिए छठा नंबर क्वेश्चन क्या है कि गोलीय दर्पण कितने प्रकार की होती है, उनके नाम लिखे। गोलीय दर्पण कितने प्रकार के होते हैं और उनके नाम लिखना। तो गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं ना, गोलीय दर्पण दो प्रकार की होती है, पहला होता है अवतल दर्पण और दूसरा होता है उत्तल दर्पण। गोलीय देखिए ये कोई दर्पण, ये कोई गोलीय है, है ना, इसको अगर अंदर से रंग दिए तो ये हो जाएगा क्या, उत्तल हो जाएगा। अगर बाहर से रंग दिए, बाहर से रंग दिए तो क्या हो जाएगा, अवतल हो जाएगा। समझ गए। चलिए दो प्रकार के होता है ना, तो अब देखिए सातवां देखिए क्या है कि गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष क्या है। गोलीय दर्पण देखिए, ये देखिए गोलीय दर्पण है, तो गोलीय दर्पण का हम कोई एक चीज़ ले लेते हैं, है ना, गोलीय दर्पण का एक चीज़ देखिए हम अवतल ले लिए, अब ये अवतल ले लिए, ठीक। अब यहाँ पे देखिए इसका फोकस हो जाएगा, है ना, यहाँ पे फोकस, और ये हो जाएगा वक्रता केंद्र। तो वक्रता केंद्र और फोकस और यहाँ पे हो जाएगा ध्रुव यानी कि पी। ये सभी को मिलाने वाली जो रेखा है ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। ये, ये जो लाइन जो खींच रहे हैं ना देखिए बार बार, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष। तो इसको याद रखिएगा कि गोलीय दर्पण के ध्रुव, ध्रुव मतलब पी, पी को ध्रुव से बोलते हैं, ठीक ना। वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र मतलब सी को मिलाने वाली जो सरल रेखा है, सरल रेखा मतलब सीधी रेखा, सरल रेखा को दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं, ठीक है, समझ गए। चलिए अब आठवां क्वेश्चन देखिए, अवतल दर्पण के फोकस की परिभाषा दे। अवतल दर्पण के फोकस यानी अवतल दर्पण ये है, है ना, यहाँ पे हो गया ध्रुव, है ना, और यहाँ पे हो जाता है फोकस, और यहाँ पे हो जाएगा क्या, वक्रता केंद्र। तो इसका परिभाषा हमको देना है, इसके परिभाषा देना। तो ये देखिए कहाँ पे है, मुख्य अक्ष पे है ना, मुख्य अक्ष पे, याद रखिएगा। चलिए अब इसका देखिए परिभाषा देखिए क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा किसी अवतल दर्पण का फोकस उसके मुख्य अक्ष पर वह बिंदु है जिसका मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद मिलती हैं। हाँ, अब देखिए क्या होगा कि दर्पण से आ रही है, जैसे देखिए इस तरह से, ये इसको फोकस कहते हैं। तो फोकस कहाँ पे है, मुख्य अक्ष पे है। एक चीज़ और कि अगर ये ये मुख्य अक्ष के समांतर अगर कोई किरण आती है तो वो फोकस से ही होकर गुजरता है। किससे गुजरता है, फोकस से ही गुजरता है। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं। समझ गए। चलिए अब अगला देखिए नौवां क्वेश्चन है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी, फोकस दूरी मतलब स्मॉल एफ और वक्रता त्रिज्या यानी कि आर में क्या संबंध है, तो ये संबंध होता है बाबू एफ बराबर एफ बराबर आर बाई टू होता है। क्या होता है, आर एफ बराबर आर बाई टू। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ये यहाँ पे ये ऐसे लिखा हुआ ना, इसका मतलब बटा हुआ, इस ऐसे मतलब क्या हुआ, जे ऐसे लिखा हुआ इसका मतलब बटा, यानी कि एफ बराबर आर और बटे टू। समझ गए। चलिए अब अगला देखिए दस नंबर क्वेश्चन कि एक दर्पण का नाम बताए जो किसी वस्तु का सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब, मतलब सीधा भी बनाए और आवर्धित, आवर्धित कहने का मतलब बड़ा, तो सीधा और आवर्धित तो बनता है किसमें, अवतल दर्पण में ही बनता है और किसी में नहीं बनता है, ठीक ना। समतल दर्पण में कैसा बनता है, तो बराबर बनता है। समतल दर्पण में तो हम लोग देखें कि बराबर बनता है, जितना बड़ा वस्तु उतना बड़ा है उसका प्रतिबिंब। और उत्तल दर्पण में क्या होता है, उत्तल दर्पण में छोटा बनता है। उत्तल दर्पण में कैसा बनता है, प्रतिबिंब छोटा बनता है। वस्तु बड़ा रहेगा उसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा, छोटा बनेगा। जैसे हमारी आँख में क्या है, उत्तल दर्पण, हमारी आँख में क्या है, उत्तल दर्पण। अब इतना बड़ा बड़ा पहाड़ जो है, है ना, बहुत बड़ा बड़ा पहाड़, एक मिनट सब मिटा दिए हम, देखिए ये हमारा आँख है, है ना। अब इतना बड़ा बड़ा पहाड़ जो है उसको हम देख लेते हैं, बताइए छोटे से आँख से, इसका मतलब क्या है कि बड़ा चीज़ को छोटा करके दिखा रहा है। तो यानी कि वस्तु अगर बड़ा है तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनता है, छोटा। लेकिन यहाँ पे क्या चीज़ बोल रहा है, वस्तु का सीधा और आवर्धित, आवर्धित मतलब होता है बड़ा, आवर्धित मतलब होता है बड़ा, तो बड़ा प्रतिबिंब, तो बड़ा प्रतिबिंब किसमें बनता है, अवतल दर्पण में बनता है। और कहाँ पे देखिए रखने से बनता है, ये भी याद रखिएगा, आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर में ये पूछे जाते हैं कि वस्तु को कहाँ पे रखें कि सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब बने, है ना, इसका किरण आरेख खींचे। तो देखिए ऐसा देखिए कीजिएगा, ये देखिए हो जाएगा अवतल दर्पण, इस तरह से फाड़िएगा, ये यहाँ हो गया ध्रुव और ये हो गया फोकस, और फोकस और ध्रुव के बीच अगर वस्तु को रखते हैं ना तो ये देखिए ऐसे गया, ये टकरा के इधर चलाएगा, ठीक ना। और ये किरण जो है क्या होगा, ऐसे जाएगा, है ना, और यहाँ पे सी रहेगा, ये देखिए ऐसा करके इधर, ये इधर बढ़ता रहेगा इधर, तो इसको देखिए पीछे मिला के हम लोग देखते हैं, इसको पीछे मिला के देखते हैं, यहाँ पे कटा ना तो ये यहाँ पे प्रतिबिंब हो जाएगा, यहाँ पे प्रतिबिंब। तो देखिए वस्तु देखिए, वस्तु देखिएगा कितना छोटा है, वस्तु देखिए ये है और प्रतिबिंब इसका ये बना, तो देखिए बड़ा बन रहा है कि नहीं, वस्तु देखिए इतना वो या प्रतिबिंब इतना बड़ा, तो इससे याद रखिए। और देखिए सीधा बना, वस्तु भी ऊपर की ओर है और प्रतिबिंब भी ऊपर की ओर है, सीधा बना, तो याद रखिएगा इस टाइप से, ठीक ना। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पहले कलर चेंज कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, एक मिनट पूरा कट गया ये। अभी ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि एक अवतल दर्पण द्वारा आभासी प्रतिबिंब बनने के लिए वस्तु का स्थान कब कब कहाँ होना चाहिए। अब देखिए आभासी प्रतिबिंब, आभासी मतलब काल्पनिक, जो अभी फिगर जो पा रहे थे ना वो उसको डॉट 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 पीछे करके नहीं मिलाए थे, और जब भी डॉट डॉट करके अगर पीछे मिला के देखते हैं ना तो क्या होता है आभासी, जिसको हम लोग बोलते हैं काल्पनिक भी बोलते हैं, ठीक ना। तो कहाँ पे रखे थे बाबू, तो वस्तु को हम कहाँ पे रखे थे, वस्तु या बिंब, वस्तु या बिंब दोनों बातें की है। वस्तु या बिंब का स्थान ध्रुव और फोकस के बीच होना चाहिए। मतलब कि देखिए ये हो गया ध्रुव, यानी कि पी हो गया ध्रुव, यहाँ पे हो गया फोकस, और यहाँ पे अगर वस्तु को रखेंगे ना तो एक ऐसे के जाएगा, ये टकरा के ऐसे फोकस से निकलेगा, और यहाँ पे सी है तो एक किरण ऐसे लेंगे ना तो ये टकरा के फिर से क्या हो जाएगा, इसी से सी से लौट जाएगा। तो इसको देखिए हम लोग पीछे मिला के देखेंगे, हम लोग पीछे मिला के देखेंगे तो यहाँ पे कटता है। तो यानी देखिए ये आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, आभासी प्रतिबिंब बन रहा था। आभासी प्रतिबिंब कब बन रहा है, जब वस्तु को हम ध्रुव और फोकस के बीच रखें, देखिए यहाँ पे बीच में रखें ना तभी बन रहा है। तो याद रखिएगा कहाँ पे रखने से कैसा प्रतिबिंब बनता है। ये क्वेश्चन बिहार बोर्ड में बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन। चलिए अब बारह नंबर क्वेश्चन देखिए कि यदि कोई वस्तु किसी अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखी हो तो उसका प्रतिबिंब कहाँ और कैसा बनता है। वक्रता केंद्र पर, कहाँ पे बोल रहा है, वक्रता केंद्र। तो देखिए पहले ये देखिए फिगर, सॉरी इस तरह से देखिए, इस तरह से पार लिए, ये हो गया देखिए पी, और यहाँ पे हो गया फोकस, और यहाँ पे हो गया वक्रता केंद्र। बोल रहा है वक्रता केंद्र पर क्या रखी हो, वस्तु रखी हो, वस्तु रखी हो। तो देखिए ऐसे, तो अगर वक्रता केंद्र पर है तो एक किरण ऐसे जाएगा, फोकस से गुजरेगा इस तरह से, और एक जो है फोकस से जाएगा, फोकस से जाएगा ना तो क्या होगा कि ये इधर से चलाएगा। तो देखिए ये यहाँ पे कटा, यहाँ पे कटा, तो देखिए ये इसका बन गया प्रतिबिंब। तो अब देखिए क्या क्या चीज़ हो रहा है जो देखिए, तो हमसे क्या बोल रहा है, कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो देखिए एक चीज़, एक चीज़ देखिए यहाँ पे कैसा बन रहा है जो देखिएगा, देखिए वस्तु ऊपर है तो इसका प्रतिबिंब नीचे बन रहा है, यानी कि काल, उल्टा बना, यानी कि कैसे बना, उल्टा। और यहाँ पे देखिए रियल में कट कर रहा है दोनों किरण, देखिए एक किरण ये और एक किरण ये, दोनों रियल में कट कर रहा है ना, इसका वास्तविक बना, इसका वास्तविक बना। और कहाँ पे बना, तो देखिए ये फोकस है और ये है वक्रता केंद्र, तो फोकस और वक्रता केंद्र के बीच बन रहा है, देखिए बीचों बीच। तो इस तरह से याद करिए रखिएगा, और इसका देखिए आंसर भी यही हो जाएगा, क्या होगा, उत्तर में हो जाएगा, यदि कोई वस्तु किसी अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखी हो तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनता है। अच्छा वो कहाँ पे बनता है, वक्रता केंद्र पे, सॉरी सॉरी हम फिगर जो है थोड़ा सा गलती पार दिए, देखिए एक मिनट रुकिए, देखिए यहाँ पे ध्रुव हो जाएगा, यहाँ पे ये फोकस हो जाएगा, और यहाँ पे सी, क्योंकि यहाँ पे देखिए कट सही से कटा क्यों नहीं, क्योंकि ये दूरी जो है ना कोई बड़ा कोई छोटा ले ले रहा है, इसलिए स्केल से भरेगा सटीक कटेगा। यहाँ पे देखिए रख रहे हैं, ये देखिए ऐसे जाएगा, ये ऐसे आया है ना, दूसरा ऐसे करके लिए ऐसे गया, तो इस बार देखिए ठीक कटा, इस बार देखिए क्या हुआ, ठीक कटा, यानी यहीं पे, यहीं पे कटेगा, एकदम इसी के सामने प्रतिबिंब जो है इसी के सामने बनेगा, वस्तु के सामने ही बनेगा प्रतिबिंब। देखिए दोनों एकदम सेम है, है ना। चलिए तो यहाँ पे क्या लिखे, लिखिएगा कि रखी हो तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनता है, वक्रता केंद्र पर ही बनता है। ये प्रतिबिंब वास्तविक होता है, वास्तविक यानी रियल में कट रहा है और नीचे की ओर बन रहा है, यानी कि उल्टा, और वस्तु के आकार के बराबर, हाँ वस्तु के आकार के बराबर बनता है। चलिए अब अगला देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है कि वस्तु दूरी यू, वस्तु दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, यू से बोलते हैं। यू का चिन्ह क्या होगा जब एक अवतल दर्पण के सामने किसी वस्तु को रखा जाता है। तो देखिए अवतल, अवतल दर्पण में वस्तु दूरी जो है ना हमेशा यू होता है, हमेशा क्या होता है, सॉरी हमेशा क्या होता है, ऋणात्मक यानी माइनस निगेटिव होता है। चलिए अब अगला देखिए क्वेश्चन है चौदह नंबर क्वेश्चन कि दस सेमी फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से पंद्रह सेमी की दूरी पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी। प्रतिबिंब की प्रकृति पूछ रहा है, कहने का मतलब कि हमको फोकस दूरी एफ कितना, एफ कितना दिया हुआ दस सेमी, दस सेमी, और अवतल दर्पण की फोक पंद्रह से पंद्रह सेमी की दूरी पर यानी कि, और एक मिनट रुकिएगा क्या क्या चीज़ है यहाँ पे, थोड़ा गड़ा एक मिनट फिर से पढ़ते हैं, रुकिए। देखिए दस सेमी फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से पंद्रह सेमी की दूरी पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब, अच्छा वस्तु के प्रतिबिंब की प्रकृति क्या हुई, वस्तु के प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी। तो देखिए यहाँ पे एफ बराबर दिया हुआ माइनस दस सेमी, सॉरी माइनस नहीं, अभी माइनस नहीं लिखेंगे, अभी क्या प्लस में लिखेंगे, ठीक ना। एक मिनट पूरा हटाइए देते हैं अभी, दस सेमी, और यहाँ पे ये क्या चीज़ दिया हुआ, ये है यू, ये क्या दिया हुआ यू पंद्रह सेमी, देखिए पंद्रह सेमी। अब एक चीज़ देखिए अवतल दर्पण में फोकस दूरी और वस्तु दूरी यानी कि you negative होता है। अभी तो हम लोग कुछ देरी पहले तेरह नंबर क्वेश्चन देखें थे कि माइनस होता है वस्तु दूरी, तो वहाँ पे ये भी माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस हो जाएगा, ठीक ना, दोनों क्या हो जाएगा माइनस में, यानी एफ बराबर हो जाएगा माइनस दस सेंटीमीटर और यू बराबर हो जाएगा माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। अब देखिए कैसे क्या चीज़ होता है, देखिए आप लोग फार्मूला जानते होंगे कि one by V plus one by U बराबर होता है one by F, one by F. अब हमको ये वाला निकालना है, देखिए प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी, प्रतिबिंब यानी कि भी, भी से प्रतिबिंब को बोलते हैं, प्रतिबिंब की दूरी को भी से बोलते हैं, ठीक ना। तो हमको भी निकालना है तो क्या करते हैं, ये यू को ना वन बाई यू को बराबर के ई साइड कर देते हैं ना। तो देखिए यहाँ से लिख सकते हैं हम कि वन बाई we बराबर one by U, sorry one by F minus में हो जाएगा वन बाई यू, है ना। अब यहाँ पे देखिए वन बाई एफ यानी कि वन बाई एफ कितना है, एफ तो है दस ना, माइनस दस है तो माइनस दस कर लेंगे, फिर यहाँ पे माइनस में हो जाएगा, देखिए ये वाला माइनस और फिर वन बाई यू तो वन और बटे में यू, यू देखिए कितना है पंद्रह ना, तो माइनस पंद्रह लेंगे क्योंकि हम बोले हैं कि यू क्या हो जाता है माइनस में हो जाता है, तो ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस यहाँ पे हो जाएगा, और जब इसको सोल्व करेंगे ना, जब इसको सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा तीस आ जाएगा, कितना आ जाएगा तीस, यानी कि आएगा वन बाई we बराबर आ जाएगा माइनस वन बाई तीस आ जाएगा, कितना आ जाएगा सोल्व करने पे आ जाएगा वन बाई we बराबर वन बाई माइनस तीस। अब ये देखिए वन बाई we बराबर आया तो भी बराबर कितना आ जाएगा, तो भी बराबर आ जाएगा तीस, भी बराबर आ जाएगा माइनस तीस, माइनस तीस। अब देखिए यहाँ पे माइनस तीस क्यों आ रहा है, माइनस तीस का मतलब है, माइनस तीस का मतलब है कि प्रतिबिंब जो है नीचे बन रहा है, प्रतिबिंब जो है नीचे बन रहा है और दर्पण के ई साइड बन रहा है, दर्पण के ई साइड बन रहा है, क्योंकि ई साइड रहने से प्लस अति माइनस में होता है, माइनस में होता है, ठीक ना। आप लोग पढ़े होंगे, यहाँ पे हम सामने अगर रहते तो अच्छे से समझा देते फिगर पार के, लेकिन बट यहाँ पे जो है स्क्रीन पे लिखने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, ये सब के लिए चाहिए बड़ा बड़ा डिजिटल बोर्ड, इसीलिए नहीं नहीं अच्छा से हो पा रहा है, ठीक ना। तो आप लोग समझ गए होंगे, थोड़ा बहुत हम हिंट दे दिए हैं, आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन कि अवतल दर्पण से किसी दूरी पर एक वस्तु को रखा जाए कि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के बराबर का बनेगा। मतलब बोल रहा अवतल दर्पण वस्तु किस दूरी पर रखा जाए, ठीक है ना, कहाँ पे रखना चाहिए। तो देखिए वस्तु के बराबर का आकार बनना चाहिए, तो देखिए वक्रता केंद्र पे रखेंगे ना तो प्रतिबिंब भी इसका यहीं पे बनेगा। हम लोग देखे थे ना कि अगर ऐसे एक जाता है तो ये देखिए फोकस है, तो यहाँ से ये गुजरेगा, अब यहाँ से एक जाता है ऐसे करके, तो ये देखिए यहाँ से, यानी कि इसी पे बनेगा, समझ गए। चलिए अगला देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन कि किसी गोलीय दर्पण में केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। किसी गोलीय दर्पण में केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, तो काल्पनिक प्रतिबिंब बाबू हमेशा उत्तल दर्पण में बनता है। किसमें बनता है? उत्तल दर्पण में, ठीक ना, याद रखिएगा। काल्पनिक प्रतिबिंब किसी गोलीय दर्पण में केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है तो किसमें बनता है? उत्तल दर्पण में बनता है, ठीक ना, याद रखिएगा। गोलीय दर्पण में देखिए कि दो चीज़ होता है, एक अवतल होता है और एक उत्तल होता है। लेकिन काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा समतल दर्पण में भी बनता है। किसमें बनता है? समतल दर्पण में भी हमेशा कैसा बनता है? काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। लेकिन समतल दर्पण वो अलग चीज़ है, ये बात कर रहा है किसका? गोलीय दर्पण का। तो गोलीय दर्पण में दो चीज़, अवतल और उत्तल होता है। तो उत्तल दर्पण में हमेशा कैसा बनता है? काल्पनिक प्रतिबिंब। जैसे देखिए एक ही प्रतिबिंब प्रतिबिंब बनता है जो कि कैसे बनता है, ये देखिए हो गया उत्तल दर्पण, हो गया ना। अब यहाँ पे देखिए वस्तु को रखे, ये देखिए इस तरह से गया, ये इधर टकरा के निकल जाएगा, टकरा के उधर। अब एक वस्तु को, एक किरण को हम ऐसे ले लिए तो ये देखिए इसी पे आ जाएगा। तो अब इसको पीछे हम मिला के देखेंगे, ये यहाँ पे गया और ये जो है यहाँ पे है, यहाँ पे देखिए डॉट डॉट यहाँ पे दोनों कट करना है तो यहाँ पे इसका प्रतिबिंब बन जाएगा। यानी डॉट डॉट करके जब भी मिलाते हैं तो प्रतिबिंब वहाँ पे बनता है, समझ। और कैसा प्रतिबिंब बनता है? काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। तो याद रखिएगा हमेशा काल्पनिक प्रतिबिंब किसमें बनता है? तो गोलीय दर्पण का बात करेगा तो सिर्फ उत्तल हो जाएगा, और अगर सिर्फ बोलेगा कि काल्पनिक प्रतिबिंब किसमें बनता है तो याद रखिएगा कि तीनों में बनता है, अवतल में भी बनता है, अवतल में भी बनता है, उत्तल में भी बनता है और समतल में भी बनता है। लेकिन हमेशा किसमें बनता है? तो हमेशा अवतल, सॉरी हमेशा उत्तल और असमतल में बनता है, और अवतल में एक बार बनता है। और जब कब बनता है? जब वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच रखा हो। हम पहले बता भी चुके हैं इसी में। चलिए सत्रह नंबर आप क्वेश्चन देखते हैं कि क्या एक उत्तल दर्पण किसी वास्तविक वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है? उत्तल दर्पण जो है वास्तविक वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है, किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब नहीं। हम अभी बताएँ कि उत्तल दर्पण जो है हमेशा क्या बनाता है? काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है। मैं अभी बताया ना, अभी फिगर भी पार के बताया तो नहीं हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा नहीं। अब देखिए अगला अठारह नंबर क्वेश्चन कि एक दर्पण की फोकस दूरी माइनस पंद्रह सेमी है, यह अवतल दर्पण है या उत्तल दर्पण? तो देखिए इसका फोकस दूरी क्या है? इसका फोकस दूरी है माइनस में, इसका फोकस दूरी क्या है? माइनस में है। तो माइनस में अगर जब भी फोकस दूरी रहा ना तो समझ जाइएगा कि अवतल दर्पण होगा। क्या होगा?
अवतल दर्पण होगा। चलिए अब अगला है उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि गोलीय दर्पण के आवर्धन की परिभाषा गोलीय दर्पण के आवर्धन की परिभाषा देना। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु, वस्तु यानी कि बिंब, कोई जो चीज़ रखा हुआ ना उसका ऊंचाई, ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन करता है। अनुपात मतलब बटा, ठीक ना। आवर्धन को जो है एम से सूचित करता है। कहने का मतलब कि एम बराबर हो जाएगा, एम बराबर हो जाएगा प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा, ये देखिए बटा कर लीजिएगा, ठीक ना, बटा वस्तु की ऊंचाई, ठीक ना। अब प्रतिबिंब की ऊंचाई को देखिए एच डैश से बोलते हैं और वस्तु की ऊंचाई को एच से बोलते हैं। तो एम बराबर हो जाएगा एच डैश बटे एच, एम बराबर क्या हो जाएगा एच डैश बटे एच। इस तरह से आप लोग लिख लीजिएगा। देखिए नीचे लिखा हुआ भी मिल जाएगा आपको। देखिए एम बराबर हो जाएगा एच डैश बटे एच, है ना। एच डैश क्या है तो प्रतिबिंब की ऊंचाई और एच क्या है वस्तु की ऊंचाई और एम क्या है आवर्धन। अब बीस नंबर क्वेश्चन है कि आवर्धन एम का ऋणात्मक मान क्या हो सकता है। आवर्धन एम का ऋणात्मक मान क्या हो सकता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आवर्धन एम ऋणात्मक मान यह बतलाता है कि प्रतिबिंब वस्तु के सापेक्ष उल्टा तथा अर्थात प्रतिबिंब वास्तविक है, है ना। अगर एम जो है ऋणात्मक है तो समझ जाइए कि वस्तु कैसा है, प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, तो उल्टा बन रहा है, यानी कि नीचे की ओर, नीचे की ओर प्रतिबिंब बन रहा है और वास्तविक बन रहा है। वास्तविक, वास्तविक रहेगा ना तो वास्तविक इधर ये बनता है और इधर अगर जब भी रहेगा ना तो समझ जाइए कि वो हमेशा प्लस में ही रहेगा, ऋणात्मक में ही रहेगा। किसमें रहेगा, ऋणात्मक में। अगर, अगर इधर बनता, अगर क्या बनता, इधर बनता, इधर बनता तो फिर धनात्मक हो जाता है। चलिए अब इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या बीस सेमी है, इसकी फोकस दूरी तो एफ बराबर होता है आर बाई टू, यही ना होता है, अब एफ बराबर आर बाई टू। तो देखिए फोकस दूरी पूछ रहा है, फोकस दूरी, तो देखिए फोकस दूरी पूछ रहा है तो एफ बराबर आर, तो आर कितना दिया हुआ बीस, बीस बटे हो जाएगा दो, देखिए काट देंगे तो आ जाएगा दस सेमी, कितना आ जाएगा दस सेमी। देखिए यहाँ पे सोल्व किया हुआ है ना, आ जाएगा दस सेमी। चलिए अगला है बाईस नंबर क्वेश्चन, उत्तल दर्पण के एक उपयोग को लिखे। तो उत्तल दर्पण का उपयोग साइड मिरर के रूप में किया जाता है। जो हम लोग फोर व्हीलर या तो टू व्हीलर चलाते हैं ना, तो उसमें जो आईना जो लगा हुआ रहता है ना पीछे देखने के लिए, है ना, पीछे से गाड़ी आ रहा है कि नहीं उसको देखने के लिए, तो उस, उसमें जो है उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, यानी कि साइड मिरर के रूप में प्रयोग किया जाता है। अच्छा, अब तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए कि उस उत्तल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करें जिसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेमी। अब इसका देखिए फोकस दूरी बोल रहा है तो वही लगा देंगे फॉर्मूला एफ बराबर आर बाई टू, है ना। तो आर देखिए कितना है बत्तीस दिया हुआ, बटे में टू, इसको काट देंगे तो आ जाएगा सोलह, यानी आंसर हो जाएगा इसका सोलह सेमी। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि काल्पनिक प्रतिबिंब से आप क्या समझते हैं। काल्पनिक प्रतिबिंब मतलब जो कि डॉट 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 में कटता है उसी को ना काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा किसी बिंदु स्रोत से आती किरणें परावर्तन के बाद जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, है ना, उस बिंदु को काल्पनिक या आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। चूंकि दर्पण उत्तल है इसलिए, इसलिए प्लस एफ सोलह होगा। एक मिनट, एक मिनट, ये, ये बात यहाँ पे कोई चीज़ यहाँ पे मायने नहीं रखता है, यहाँ पे ये मायने नहीं रखता, इसको हटा दीजिए, ठीक है ना। बस आप कहाँ तक लिखना, ये गलती से आ गया, ठीक ना, ये चीज़ जो है गलती से आ गई, यहाँ पे आप यहाँ तक लिख लीजिएगा। देखिए काल्पनिक प्रतिबिंब आती हुई प्रतीत होती है, जैसे यहाँ पे देखिए ये है, ये हो गया ध्रुव, फोकस, और यहाँ पे हो गया वक्रता केंद्र। अब यहाँ पे रखें हम तो ये देखिए इधर गया और ये फोकस से निकल गया, ठीक ना। और एक जो किरण जो है ऐसे लिए यार नहीं पता लग रहा है यहाँ पे, है ना। चलिए आप लोग समझ जाइएगा, और नहीं तो फिर इसका चैप्टर हम पढ़ाए हुए हैं, ठीक है ना। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो प्रकाश के परावर्तन अपवर्तन सभी चैप्टर पढ़ाए हुए हैं बहुत अच्छे डिटेल से। तो अगर आप वो लोग नहीं देखें अगर वो, तो वो देख लीजिए, फिर इसके बाद तो ये सभी का आंसर आप खुद कीजिएगा। अगर आप लोग जो वीडियो पढ़ाए हुए हैं उसका अगर आप लोग पढ़ लेते हैं उसको, तो ये सभी का क्वेश्चन आप लोग खुद से बना लीजिएगा, इसमें कोई भी वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक ना। अगर आप लोग मेरा क्लास को कर लेते हैं वो वाला जो कि पढ़ाए हुए prakash ka pravartan, मतलब जो लेक्चर चलता है वो। चलिए अब अगला देखिए, अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर क्वेश्चन कि समतल दर्पण में आवर्धन एम बराबर प्लस वन का अर्थ क्या है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा समतल दर्पण में आवर्धन प्लस अथी एम बराबर प्लस वन का अर्थ है कि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर है, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार का बराबर है। एम का धनात्मक चिन्ह बताता है कि वह प्रतिबिंब वस्तु के सापेक्ष है, सीधा, ठीक ना। कहने का मतलब कि देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जैसे बता रहे हैं सिर्फ समझाने के लिए। अब देखिए एम बराबर कितना है, प्लस वन है, तो कब होगा, जितना बड़ा वस्तु है ना उतना बड़ा ही उसका प्रतिबिंब बन जाए। मतलब कि मान चलिए वस्तु का ऊंचाई जो है दस सेमी है, कितना है दस सेमी, तो प्रतिबिंब भी दस सेमी। तो फार्मूला क्या पढ़े हैं हम लोग, आवर्धन बराबर प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई। अभी हम लोग पढ़े थे ना एच डैश बटे एच, एच डैश बटे एच। देखिए ये वस्तु है और ये क्या है, प्रतिबिंब है, तो प्रतिबिंब कितना बना दस सेमी और बटे और वस्तु कितना है दस सेमी, तो दस से दस कट जाएगा तो बचेगा एक ही ना, एक ही बचेगा, तो एक सेमी, यानी कि दोनों का हाइट क्या है बराबर है, दोनों का ऊंचाई क्या है बराबर है। अब बात रहा है यहाँ पे प्लस का, तो प्लस है इसका मतलब कि प्रतिबिंब जिद वस्तु जिधर है ना प्रतिबिंब भी उधर ही बन रहा है, प्रतिबिंब भी उधर ही बन रहा है, यानी दोनों ऊपर की ओर ही बन रहा है। चलिए अब अगला देखिए पच्चीस छब्बीस नंबर क्वेश्चन कि एक गोलीय दर्पण जिसका वक्रता केंद्र सी है, जिसका वक्रता केंद्र क्या सी है, पर एक किरण ए सी बी आपतित होती है, यह किस दिशा में परावर्तित होगी। तो देखिए उसी दिशा में परिवर्तित होगी। देखिए कैसे, यहाँ पे देखिए ये है पी है एफ और यहाँ पे सी। अब देखिए ये क्या होती है ना कि एक, एक आपतित के क्या है सी, सी पर जिसका वक्रता केंद्र सी है, पर एक किरण ए सी बी आपतित होती है, जैसे इस तरह से आई तो यहाँ से आ रही है तो ए और ये हो गया बीच में सी और यहाँ पे देखिए हो गया बी, तो ये किरण कौन सा होगा ए सी बी है ना। तो अब यहाँ से देखिए जब भी कोई किरण वक्रता केंद्र से आती है ना, ये देखिए आ रही है, तो इसी पे टकरा के और फिर इसी पे पुनः पे लौट जाती है, इसी पे लौट जाती है। तो देखिए वही लिखे है कि देखिए यहाँ पे कि एक गोलीय दर्पण जिसका वक्रता केंद्र सी है पर एक किरण ए सी बी आपतित होती है तब वह उसी दिशा में लौट जाती है, क्योंकि, क्योंकि देखिए क्योंकि वक्रता त्रिज्या दर्पण पर स्थित बिंदु सी बिंदु पर अभिलंब होती है, इसलिए जो किरण दर्पण के वक्रता केंद्र सी पर पड़ती है वह दर्पण की दर्पण, दर्पण यहाँ पे ती हटा दीजिए, दर्पण लंबवत होती है, दर्पण से लंबवत होती है, अतः परावर्तन के बाद वह उसी पथ पे लौट जाती है। यानी कि अगर कोई सी से आया ना, अगर कोई सी से आया इस तरह से, देखिए यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा पी, यहाँ हो जाएगा एफ और यहाँ पे आ जाएगा सी। अगर कोई सी से हो क्या आ रहा है ना तो ये देखिए आ रहा है तो इसी पथ पे क्या हो जाएगा, फिर लौट जाएगा, इसी तरह से चल जाएगा। अब अगला देखिए लास्ट नंबर क्वेश्चन, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कि अवतल दर्पण के कोई दो उपयोग को लिखें। इसका उत्तर हो जाएगा कि अवतल दर्पण के दो उपयोग देखिए क्या, अवतल दर्पण का उपयोग हजामती यानी कि दाढ़ी बनाने में किया जाता है। दूसरा टॉर्च वाहनों के हेडलाइट तथा सर्च लाइट के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये देखिए इसका दो उपयोग हो गया। अगर आप लोग इसका क्लास करना चाहते हैं, ये तो Question Answer का था, अगर आप इसका क्लास करना चाहते हैं तो इस नंबर पे निन्यानवे जीरो निन्यानवे जीरो तिरपन जीरो चौवालीस चालीस इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। इस नंबर पे संपर्क करके आप क्लास का टाइमिंग पूछ लीजिए। अगर लाइव क्लास चलता है, ठीक ना, पर डे लाइव क्लास चलता है तो आप लोग उसको कर सकते हैं। और नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। तो वहाँ पे सभी चीज़ का जो है लिंक शेयर किया जाता है, तो आप वहाँ से आपको सब कुछ पता चलता रहेगा कि कब क्लास होता है। चलिए, video अच्छा लगा होगा तो video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि video कैसा लगा आपको। चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।